Hello everyone, welcome back to my channel. Guys, एक और न्यू रीडिंग के साथ मैं आ गई हूँ। कैसे हैं आप सब? I hope कि सभी अच्छे हैं, खुश हैं और अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे हैं। तो अभी जो रीडिंग करने वाली हूँ मैं आप सभी लोगों के लिए, टॉपिक है जानेंगे जून मंथ कैसा रहेगा आपकी लाइफ में, आने वाला मंथ कैसा रहेगा, इसमें क्या सरप्राइजेस, ब्लेसिंग, गुड इवेंट आपकी लाइफ में आएंगे, क्या guidance आप आप तक पहुंचेगी इस मंथ में, और इसमें आपकी work life, love life, health, mood सब कैसा रहेगा। ठीक है, सारी बातें जानेंगे डिटेल में। स्टार्ट करते हैं बिना देर करे और देखते हैं क्या आता है। हमेशा की तरह ही बता दूं गाइज, ये general reading है तो हो सकता है सभी के साथ रेजोनेट हो, हो सकता है ना हो। So please keep an open mind और रीडिंग टाइमलेस है। ठीक है, जून एंड तक भी अगर आप यहाँ पहुँच रहे हैं तो आराम से देखिए, और अगर इसके बाद भी आप तक पहुँचती है रीडिंग तो कुछ ना कुछ guidance तो आपको हंड्रेड परसेंट मिलेगी, इसीलिए टाइमलेस है रीडिंग। स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि आने वाले मंथ में क्या चेंजेस, सरप्राइजिंग सब सॉरी सरप्राइजेस आप तक पहुंच रहे हैं। Let's see, wait, Knight of Cups in reverse, okay, King of Pentacles, King of Wands, Page of Cups, Empress, Two of uh, Swords and Death card, Three of Wands, Ace of Wands, Six of Swords. कुछ कार्ड्स और ले लेते हैं क्योंकि हमें काफ़ी काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पर पता करनी है। Ten of Pentacles, okay, star, and we have Three of Pentacles, Justice and Five of Wands. यहाँ से है Nine of Pentacles, Lovers, Judgment, wow, Hierophant, wow guys, तो back to back major arcana से ही कार्ड्स आ गए, इसको छोड़ के सिर्फ। ओके, ठीक है, यहाँ पर जोडियक साइन बताने की जरूरत नहीं है क्योंकि बहुत सारे कार्ड्स लिए हैं तो एलिमेंट सारे आ चुके हैं, लेकिन स्पेसिफिक जो आए हैं ना वो है Scorpio, Libra, Aquarius, Taurus, Gemini, Leo, Sagittarius and Taurus शायद से मैंने बोल दिया, टॉरस भी है यहाँ पर, ठीक है। लेकिन जोडियक साइन सारे हैं, ये जो कुछ बताए हैं ना ये मेजर अरकाना से आए हैं, ठीक है। ओके, तो क्या होने वाला है मई मंथ में? देखो, सबसे पहली बात है, जितने भी अपने इमिग्रेशन प्रोसेस में लगे हुए हैं ना, जिन्हों को भी बाहर जाना है किसी भी पर्पज़ से, चाहे जॉब पर्पज़ से या फिर स्टडी पर्पज़ से, या अगर टूरिस्ट वीज़ा के लिए भी आप सोच रहे हैं, तो जून मंथ में आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ सकता है इस प्रोसेस में, ठीक है। ऐसा नहीं है कि ब्लॉकेजेस हैं, लेकिन थोड़ा सा आपको सब्र रखना पड़ेगा। हो सकता है कुछ लोग ऑफ़र लेटर का वेट कर रहे हैं किसी यूनिवर्सिटी से, तो आ, पूरा मंथ आपको वेट करना पड़ सकता है, ठीक है। ऐसा मैं देख रही हूँ। आ, कोई ब्लॉकेजेस नहीं है, ये तो एक टाइम पीरियड है जो आपको ना वेट करना पड़ेगा। अगर आप टूरिस्ट वीज़ा लगा रहे हैं तो हो सकता है वीज़ा अप्रूवल मिलने तक में इतना टाइम लग जाए, या फिर अगर आप वर्क परमिट के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो भी आपको थोड़ा सा इस महीने यानी कि जून महीने में तो आपको वेट ही करना पड़ सकता है, ठीक है। हो सकता है इस मंथ के बाद आगे का प्रोसेस आप कर पाएंगे प्रोसीड, ओके। बट अभी के लिए थोड़ा सा इस वाले पोर्शन में आपको वेट करना पड़ेगा। लेकिन ये कोई मेन ब्लॉकेजेस नहीं है, ये आपके प्रोसेस का पार्ट है, क्योंकि हमें प्रोसेस में वेट भी करना पड़ता है, आप सभी को पता है, ठीक है। तो ये कोई ब्लॉकेज, ब्लॉकेज नहीं है। आपको एट दी एंड तो अच्छा ही आ, मिल रहा है, आपके हाथ में वीज़ा होगा, लेकिन आ, जून के मंथ में नहीं होगा, ठीक है। इस मंथ के बाद आगे आपका प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। मतलब अगर ऑफ़र लेटर के लिए वेट कर रहे हो तो वो हो सकता है कि जुलाई के फर्स्ट वीक में ही मिल जाएगा आपको, लेकिन जून मंथ तक तो पूरा आपको वेट करना पड़ रहा है, ठीक है। ऐसा मैं देख रही हूँ। इसके अलावा गाइस देखो, स्पिरिचुअल लाइफ में काफ़ी आगे बढ़ गए हो, बहुत मेजर ट्रांसफॉर्मेशन आपके साथ हो चुके हैं, आगे भी कुछ नया शुरू होगा, ठीक है। जून मंथ में आपकी लाइफ में कुछ नया इम्पॉर्टेंट कोई चैप्टर शुरू हो रहा है। अब बहुत क्रिएटिव, you know, बहुत क्रिएटिव दिख रहे हो, क्रिएटिव आइडियाज़ आपको आ रहे हैं, इमेजिनेशन पावर आपकी बढ़ रही है, इंट्यूशन पावर आपकी बढ़ रही है। तो मुझे लगता है कि यस, आपकी लाइफ में कुछ नया आप अट्रैक्ट कर रहे हो, किसी नए प्रोजेक्ट में इन्वॉल्व हो रहे हो, और आपकी हॉबी से रिलेटेड है ये, ठीक है। जो भी कोई प्रोजेक्ट आपके पास आ रहा है ये आपकी हॉबी से रिले, रिलेट करेगा। और यस, मेजर ट्रांसफॉर्मेशन हुए हैं स्पिरिचुअल लाइफ में, ग्रोथ हुआ है आपकी, और या होगा इस मंथ में होगा, ठीक है, जो आ रहा है मंथ। और आपका फाइनेंश आपका जो भी फाइनेंशियली जो क्राइसिस आप फेस कर रहे थे ये भी ख़त्म होने के चांसेस हैं। आपका जैसे अभी फ्लो में आप काम कर रहे थे, आप बिल्कुल उसी फ्लो में अब वापस आ जाएंगे। और यहाँ से भी ब्लॉकेजेस हट रहे हैं, क्योंकि थ्री ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है, ये कार्ड बता रहा है कि आपकी स्ट्रेटजी, आपका पैटर्न जो भी आप बना रहे हो वो वर्क करेगा, ठीक है। ये चीज़ें यहाँ पर देख रही हूँ। तो आपके इनकम से रिलेटेड जो भी परेशानियाँ थी वो भी ख़त्म हो जाएगी। टेन ऑफ पेंटिकल्स कार्ड बता रहा है आपका अप्रेजल हो सकता है या या फिर ऐसा हो सकता है कि इस आने वाले मंथ में, जून मंथ में आपको अच्छा इंसेंटिव मिल जाए तो आपकी इनकम में कुछ तो इंक्रीमेंट मैं देख रही हूँ होते हुए। ठीक है, ओवर टाइम कर सकते हो, एक्स्ट्रा एफर्ट्स लगाते हुए दिख रहे हो, बट फाइनेंशियली जो भी प्रॉब्लम्स थी वो काफ़ी हद तक सॉल्व होने वाली है। किसी किसी एरिया अपनी स्पिरिचुअल लाइफ में अभी भी आप थोड़ा सा भटके हुए दिख रहे हो मुझे। अब ये कैसे मैं बोल रही हूँ, जैसे कि अभी भी आपके अंदर किसी ना किसी चीज़ को लेके डर बसा हुआ है आपके मन में। आपके बहुत सारे काम भगवान ने बनाए हैं, इसमें कोई शक की बात नहीं है, क्योंकि स्टार कार्ड है, it means आपके पास अचीवमेंट्स हैं, ये चीज़ें मुझे दिख रही है। आपने काफ़ी सक्सेस हासिल कर ली है, थोड़ा और करना है आपको, लेकिन आपको अभी भी मैं थोड़ा डाउट में देख रही हूँ, कंफ्यूज्ड हो आप कि पता नहीं आपका एक्शन कितना सही है। देखो, जब आपने कोई चीज़ शुरू की है ना तो डरना नहीं चाहिए, पहली बात तो, क्योंकि पता नहीं डिवाइन ने क्यों वो रास्ता दिखाया, वो रास्ता आप ही के लिए बना हुआ है। That is why आप उस पर चले हो और आप काफ़ी आगे आ गए हो और, और आगे जाकर अपनी जो भी विशेज़ हैं वो सारी पूरी कर लोगे। तो ज़्यादा डाउट्स वगैरह मत रखो, क्योंकि आप अगर इस तरह से आगे के काम करोगे ना, थोड़े ब्लॉकेजेस आ सकते हैं। देखो ब्लॉकेजेस तो मुझे यहाँ दिख भी रहे हैं, फाइव ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड जो है ना, तो ये कार्ड सिर्फ एक ही ऐसा कार्ड है पूरी रीडिंग में हमारे पास जो थोड़ा नेगेटिव दिख रहा है, ठीक है। बाकी सारे कार्ड बहुत अच्छे हैं, it means आपकी हीलिंग अच्छी से अच्छे से हो रही है, लेकिन फिर भी अभी भी ना थोड़ी कंफ्यूजन है, थोड़ा सा आपको डर है, ये चीज़ें मैं यहाँ पर देख पा रही हूँ। तो ये आप देखो कैसे हटा सकते हो। पहली बात तो ये सोचो जो होता है अच्छे के लिए होता है, आगे जो होगा वो भी अच्छे के लिए होगा। मेरे साथ भगवान है, मेरे साथ परमात्मा है, मुझे किसी बात का डर है ही नहीं, क्योंकि जिसने हाथ पकड़ा है वो वो कौन है? वो भगवान है, और भगवान से बड़ा कोई नहीं है, तो हम बहुत सेफ हैं, ठीक है। बाकी आप एफर्ट्स लगाते हो, काम करते हो, आप बहुत मेहनती इंसान हैं, तो अपने कर्मों पर थोड़ा सा विश्वास रखना सीखें और जो आगे होगा, अब तक देखो, बल्कि मैं तो ये बोलूँगी, अब तक जो सहते आए हो ना वो बहुत ज़्यादा था, आगे तो कम ही मिलेगा आप सहने के लिए। आगे आपको you know हो सकता है बहुत सारा काम करना पड़े, बहुत सारे प्रोजेक्ट्स, बहुत सारी स्टडी, ठीक है, अपनी स्किल्स को इम्प्रूव करने के लिए बहुत कुछ करना पड़ सकता है। लेकिन एक जो टॉर्चर होता है ना, जो हम सहकर काम करते हैं तब काम नहीं बनते, और वो चीज़ आप सहकर आ चुके हो आगे, वो वो उस तरह की लाइफ आपने जी ली है, जब हर जगह से टॉर्चर भी हो रहे हो, स्ट्रेस भी हो रहा है, ठीक है, रोना आ रहा है, एनजाइटी हो रही है, उसके साथ काम किया है आपने। अपने अप, अपने पास्ट को देखो और फ्यूचर में जो होने वाला है आप उसको इमेजिन करो, तो आपका पास्ट कितना ज़्यादा वर्स था, फ्यूचर में इतने बड़े चैलेंजेस नहीं मिलेंगे आपको।
सो डोंट वरी, ठीक है? अपना काम करते रहो, ये कन्फ्यूजन दूर करने की कोशिश करना, क्योंकि ये एक चैप्टर आपका बचा हुआ है आपकी हीलिंग में। अभी तो मुझे फ़िलहाल यही दिख रहा है, ठीक है? और सपने आपके पूरे हो जाएंगे, डोंट वरी, चिंता करने की बात नहीं है। आ, जून के मंथ में भी कुछ जजमेंट आ सकता है आपके पास, जजमेंट मिल सकता है आपको, सो रेडी रहना। और ये जो रिजल्ट मिलेगा ये आपके कर्मों के अकॉर्डिंग मिलेगा, ठीक है? ओके, तो जहाँ तक मैं देख रही हूँ आपको एक एम्प्रेस की पर्सनालिटी में डेवलप कर रहे हो खुद को, ठीक है? बहुत ज़्यादा, एक तो पोलाइट भी हो आप, ठीक है, और बन गए हो, पहले नहीं थे, अब बन गए हो, वो आपकी हीलिंग की वजह से हुआ है। और इसी के साथ साथ आप काफ़ी समझदार हो गए हैं और, और आपको पता है आगे के स्टेप क्या लेने हैं। आप एक एम्प्रेस हो, एक एम्प्रेस के पास इतनी पावर होती है कि वो एक पूरे अपने जो उनका उसका जो रा, रा, राज्य होता है ना, उसको वो आराम से मैनेज कर लेती हैं। तो वही कुछ क्वालिटी आपके अंदर आ चुकी है और आप बहुत आराम से मैनेज कर सकते हो। जस्टिस आपको कहीं ना कहीं मिल सकता है इस मंथ में। भगवान आपके साथ ना इंसाफ ही करने वाले हैं, क्योंकि आपके कर्म अच्छे रहे हैं पिछले, कार्ड्स अच्छे हैं ना, दैट इज़ वाई। और एक चीज़ दिख रही है गाइस, आप मुझे थोड़ा ट्रैवल करते हुए भी दिख रहे हो, लेकिन ट्रैवल ये बहुत ऐसा नहीं है कि बाहर जा रहे हो अपनी सिटी से, ऐसा नहीं है। अपनी सिटी में ही बहुत ज़्यादा ट्रैवलिंग करते हुए दिख रहे हो अपने काम के सिलसिले में। इस मंथ में भी, जून मंथ में भी आपको ना थोड़ा सा झगड़ों से बच के रहना है। सिचुएशन ऐसी बन सकती है, और ये ना मैं बताती हूँ आपको, ये सिचुएशन बनेगी भी इसलिए क्योंकि डिवाइन को देना है जजमेंट, डिवाइन को देना है जजमेंट, और वो आपको टेस्ट कर सकते हैं कि अब आप इस सिचुएशन में कैसे परफॉर्म करोगे। तो अगर देखो आप किसी पर डिपेंड नहीं हो, किसी से कोई उम्मीद मत रखो, तो ये सिचुएशन नहीं बनेगी। अपने काम खुद से करना सीखो, अपनी लाइफ के एक्शन ले रहे हो तो अपने काम भी सारे खुद से कर सकते हो, किसी पे डिपेंड मत रहो, ठीक है। और जितना इन्वॉल्वमेंट कम रहेगी, ये झगड़े होने के चांसेस कम रहेंगे। और अगर हो भी गए तो अपने आप को समझाओ कि मुझे इसमें नहीं पड़ना, मेरी लाइफ में दूसरे बहुत इंपॉर्टेंट काम है जो मुझे करने हैं, तो मुझे इन चीज़ों में तो बिल्कुल भी नहीं पड़ना। तो आप पास हो सकते हो, जजमेंट आपको अच्छी मिल सकती है, डिले नहीं होगा। अगर आपने इस तरीके से परफॉर्म किया तो डिले नहीं होगा, क्योंकि फिर डिवाइन को लगेगा ही नहीं कि आपको ये लेसन दोबारा सीखना है, वो आपको आगे ही भेज देंगे फिर, ठीक है, डिले नहीं होगा। तो ये डिले भी कम करना हमारे हाथ में ही होता है।
बाकी गाइज आपकी लव लाइफ में इम्प्रूवमेंट्स दिख रहे हैं, ठीक है। अभी भी आप जून मंथ में हो तो सिंगल, मतलब एक सिंगल की तरह ही ट्रीट करोगे खुद को, ज़्यादा आपके लवर के साथ आपकी बातचीत कम मुझे दिख रही है, लेकिन फिर भी आपका जो एक बॉन्ड है ना एक दूसरे के साथ, वो गहरा होता हुआ दिख रहा है मुझे, ठीक है। चाहे आप दोनों के बीच में बात हो या ना हो, लेकिन आप एक दूसरे के साथ टेलीपैथिकली कनेक्टेड हैं और साथ ही साथ आप एक दूसरे को समझ रहे हैं। ये सेपरेशन फेज़ है या फिर nocontactsituation जो भी है, जिस भी वजह से बात नहीं हो रही है, वो मैटर नहीं करता, क्योंकि आपका रिश्ता काफ़ी मजबूत बन चुका है। हेरोफेंट कार्ड यहाँ क्लियर बता रहा है कि यस, ठीक है, आप समझ जाओ, ये मैरिज कार्ड भी होता है और ये आपकी लव लाइफ में आया है, तो it means कहीं ना कहीं आपके लवर ये सोच सकते हैं, उन्होंने शायद डिसाइड कर लिया है कि आप ही के साथ शादी करनी है, या फिर जून मंथ में वो डिसाइड कर लेंगे। लेकिन हाँ, सेपरेशन अभी भी रहेगा, मतलब रेगुलर बातचीत आपकी अभी भी होते हुए दिख नहीं रही है, लेकिन काफ़ी इम्प्रूवमेंट्स आपकी लव लाइफ में दिख रहे हैं होते हुए। आपका जो bonding है ना एक दूसरे के साथ, वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाएगी। अब देखो, अगर मैं आपकी हेल्थ की बात करूँ तो हेल्थ इश्यूज़ वैसे तो नहीं दिख रहे, लेकिन हल्का सा स्ट्रेस दिख रहा है मुझे, ठीक है। थोड़ा हेडेक भी होते हुए दिख रहा है, क्यों? क्योंकि आप थोड़े कंफ्यूज्ड हैं और एक ही चीज़ को बार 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 सोच रहे हैं और थोड़ा नेगेटिव भी हो रहे हैं। तो यहाँ से आपको देखो खुद ही ना कर्मा करना है, खुद ही अपने आप को सिचुएशन से निकालना है। ये सिचुएशन ख़त्म होगी आपके डिवाइन पे ट्रस्ट करके, अपने खुद के एक्शन पे ट्रस्ट करके, और ये सोच के कि जो होता है अच्छे के लिए होता है। जब मैंने पी-, पीछे इतना कुछ सहा है तो आगे तो अब कम ही मिलेगा मुझको सहने के लिए, क्योंकि मैं ये नहीं बोल सकती कि आपकी ज़िंदगी पूरी अच्छी हो जाएगी। हर फेज़ में थोड़ा सुख आता है तो दुख भी आता है, ठीक है, लेकिन अब आगे उतने मेजर लेवल पर नहीं आएगा। तो आप इस सिचुएशन से ये सोचकर बाहर आ सकते हैं बहुत आराम से, और ऐसा ही होगा, ठीक है। बाकी अननेसेसरी आर्ग्यूमेंट्स में पड़ने की ज़रूरत नहीं है। तो ये भी जो एक मैटर है जो पेंडिंग है, जिसे सॉल्व होना है, सीखना है आपको, ये भी आपका रिजॉल्व हो जाएगा और आप आगे फेज़ में एंट्री कर जाएंगे, ठीक है। ये न्यू बिगिनिंग के बीच में ब्लॉकेजेस बन सकता है, ये इससे बचाना है आपको खुद को, तो आप आगे बढ़ जाओगे, ओके। बाकी आपका मूड क्योंकि हल्का हल्का स्ट्रेस रहेगा तो कभी अच्छा तो कभी थोड़ा सा लो फील करोगे, तो आप ही के हाथ में है। बाकी तो गाइज इस मंथ में भी आपकी लाइफ में काफ़ी मेजर ट्रांसफॉर्मेशंस आ रहे हैं। सो, जितना हो सके अभी भी हीलिंग पर focus करो। मुझे तो बहुत हद तक you know 85% तक तो मैं कह रही हूँ आपकी हीलिंग हो चुकी है, थोड़ी सी बची है, इसको भी करो और जल्दी से फिर स्टोरी पोस्ट करना मुझे, ठीक है। तो guys this is your reading, I hope कि आपके साथ रेजोनेट हुई हो, आपको पसंद आई हो। अभी के लिए बस इतना ही गाइस, बाय, टेक केयर।